How to change keyboard in OnePlus phone. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में कीबोर्ड चेंज कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको कीबोर्ड चेंज करना है तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको चेंज करना होगा। अगर दोस्तों आपके पास जो डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड है, ठीक है, आपके वन प्लस के मोबाइल पे, और वो आपको पसंद नहीं, आपको कोई दूसरा कीबोर्ड ऐड करना है, चेंज करना है, तो आपको ये वीडियो देख लेना है और उसके बाद आपके लिए आसानी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप पहले तो, अ, यहाँ पे एक एप्लीकेशन यानी कि कीबोर्ड डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। कीबोर्ड डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल प्ले स्टोर चाहिए होगा और वहाँ पे जाके कोई भी एक कीबोर्ड ले सकते हैं। मैंने स्विफ्ट की इंस्टॉल कर रखा है और उसी को चेंज करके भी बताऊंगा, लेकिन उसके लिए दोस्तों आपको वीडियो अंत तक देखना होगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों आपको जाना होगा आपके मोबाइल के सेटिंग पर, तो इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा। एंड then, अ, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है, सिस्टम पर क्लिक करना है, लैंग्वेज एंड इनपुट पर जाना है और उसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा वर्चुअल कीबोर्ड, ठीक है। तो मैनेज कीबोर्ड में जाइए, अगर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैनेज कीबोर्ड। उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट की, और यहाँ पे ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आपको जीबोर्ड जो है उसको डिसेबल करना होगा, क्योंकि दोस्तों ये जो जीबोर्ड है ये आपको आते हैं, अ, गूगल एल एल सी की तरफ से और ये होते हैं बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। अभी दोस्तों आप जाइए अपने मोबाइल के मैसेज पर, उसके बाद आप यहाँ पे, अ, एक कोई भी मैसेज ओपन करके अपना कीबोर्ड को चेक कर ले। यहाँ पे दोस्तों आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों, अ, सेटिंग तो मैंने कर दिया है लगभग, तो एक बार दोबारा से चेक करके देखते हैं कि हुआ क्या है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों मेरा जो कीबोर्ड है वो शो नहीं हो रहा है। ओके, तो हमने दोस्तों क्या सेटिंग यहाँ पे छोड़ दिया है, ये वाला सेटिंग आप देख सकते हैं अभी भी जीबोर्ड सेलेक्टेड है, तो मुझे सेलेक्ट करना होगा ये, ठीक है। तो उसके लिए मुझे जाना है डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड में, उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट स्व-, अ, स्विफ्ट की यहाँ पे सेट कर दिया है और उसके बाद इसको यहाँ पे सेलेक्ट करके फिनिश अप कर देते हैं। तो इसको बैक करते हैं, ठीक है। उसके बाद दोबारा से एक बार जाके चेक करते हैं यहाँ पे।
तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना होगा आपको, ठीक है। उसके बाद अपने आप चेंज हो जाएगा। तो जो सेटिंग मैंने आपको शो करके बताया है उसी को फॉलो कर ले और उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से चेंज हो जाएगा आपका कीबोर्ड, ठीक है। तो अगर आपको कीबोर्ड चेंज करना है, कोई भी कीबोर्ड पसंद है, ऐड करना चाहते हैं आपके कीबोर्ड में, तो उसको डाउनलोड करें और उसके बाद इस तरीके से चेंज करें। तो ये है दोस्तों कीबोर्ड चेंज करने का तरीका। और दोस्तों यहाँ पे अगर आपको बाय डिफ़ॉल्ट सेट करना है तो सेम सेटिंग आपको फॉलो करना होगा, ठीक है। तो यह था दोस्तों कीबोर्ड चेंज करने का तरीका। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.